सर आपका नाम क्या है सर?
नमस्कार सर, मेरा मैं Vinod Soni, आप यहाँ बैठिए।
नमस्कार सर। हाँ जी सर।
रजत बायोटेक से हैं हम, हिमाचल प्रदेश, ये डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर पड़ता है, घुमारवीं जी।
हाँ जी जी सर। तो मैं सर उत्तराखंड से हूँ, Manila.
Manila, अच्छा
Manila उत्तराखंड में मानिला एक गांव है और उसमें मैंने आपका यूट्यूब देख चैनल देखा, आपको मेरे को बहुत अच्छा लगा, क्योंकि गांव के लोगों को सेब के बारे में कोई जानकारी नहीं है।
जी। जी। जी।
क्योंकि वहाँ तो अगर हम किसी से कहें सेब के पेड़ लगाए तो वो कहते हैं सेब के पेड़ मिलेंगे कहाँ से, कब होंगे, कैसे होंगे। तो वहाँ उन लोगों को वहाँ, जबकि वहाँ की क्लाइमेट बहुत अच्छी है, अल्टीमेट है, लेकिन वहाँ लोगों की जानकारी नहीं है कि पेड़ कैसे लगाया जाए, कहाँ से आएंगे पेड़। तो वहाँ के लोगों ने गांव का पलायन हो चुका है, क्योंकि वहाँ तो जंगली सुअर आ गए और खेत सब बंजर हो चुके हैं और बंदर आ गए, और जिन खेतों में पहले अनाज होता था आज वो बंजर हो चुके हैं।
हाँ।
तो मेरे दिमाग में एक आइडिया आया कि यार सोनी का रजत बायोटेक मैंने देखा नेट पर, तो वहाँ की जो जलवायु बहुत अच्छी है, सुपर। तो मैंने कहा एक बार आपसे मिलें और आपसे गाइड लें कि वहाँ के पेड़ कैसे लगाए, और मैं पेड़ ले जाऊँगा यहाँ से सौ के लगभग।
हाँ
तो आगे लोग देखेंगे क्या क्या कैसे लगेंगे पेड़।
हाँ मैं उत्तराखंड के बागवानों को ये संदेश अपनी तरफ से देना चाहता हूँ कि जो आपके यहाँ से पलायन की जो समस्या है, जो आ, लोग विस्थापित हो रहे हैं अपने घर गांव छोड़ के, इसके उल्टा जो है हमारे हिमाचल प्रदेश में है। हमारे हिमाचल प्रदेश के जो नवयुवक हैं वो अपनी गवर्नमेंट जॉब या अच्छी अच्छी जॉब जो प्राइवेट सेक्टर की जॉब है उनको छोड़ के अपने घरों में आ रहे हैं और यहाँ पे अच्छा कमाई अपनी सेब की बागवानी, सेब है, पलम है या नाशपाती है या चेरी है, उन सब की अच्छी बागवानी करके बहुत अच्छा पैसा कमा रहे हैं। और हम यहाँ रजत बायोटेक में ये सब rootstock के ऊपर सब प्लांटिंग मटेरियल तैयार करते हैं। जो root stock M M series है, मॉलिंग मॉल्टन जो सीरीज है, उसके ऊपर हम लेटेस्ट वैरायटियाँ जैसे super chief, jeromine, स्केलेस बाटू, रेड ब्लॉक्स वगैरह जो है वो प्लांट बना करके बागवानों को देते हैं। तो हमारे ये प्लांट्स आपके वहाँ मुक्तेश्वर, नैनीताल तक जाते हैं और उत्तराखंड के यहाँ चकराता वगैरह या ये त्यूनी के पास के एरिया में जो या आपका वो है हरसिल उत्तरकाशी, वहाँ पे भी ये प्लांट्स जाते हैं।
हर्षिल।
तो लोग अब पिछले दो तीन सालों से उत्तराखंड में लगा रहे हैं, तो अच्छे रिजल्ट वहाँ उनको मिल रहे हैं और वो आ, लोग पसंद कर रहे हैं कि हम अपने गांव के पास रहें, घर में रहें और इन बगीचों में काम करें, तो अच्छी आउटपुट उसमें से मिल सकती है। तो ये है अभी की आप जैसे क्लाइमेट का बता रहे थे कि ये छः साढ़े छः हज़ार या सात हज़ार फीट एल्टीट्यूड की आपकी जो हाइट है, तो ये बहुत बेस्ट एरिया है एप्पल प्रोडक्शन के लिए। तो आप इसमें सेब की बागवानी बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। और आजकल ये ट्रेंड चेंज हो गया है, बहुत प्लांट जो है वो with in two year fruiting पे आ जाते हैं। आपको बहुत लंबा वेट जैसे पहले सीडलिंग पे करना पड़ता था दस बारह पंद्रह पंद्रह साल का, वैसा नहीं करना पड़ेगा। तो आप rootstock पे खेती कीजिए। आपका एक बीघा एरिया में, आपके वहाँ तो नाली चलता है, लेकिन हमारे हमारे यहाँ जो बीघा चलता है तो एक बीघा एरिया अबाउट आठ हज़ार एक सौ स्क्वायर फीट का ये एरिया रहता है।
हाँ, नाली नाली चलता है।
उसमें लगभग डेढ़ सौ से दो सौ प्लांट एक बीघा एरिया में आता है। जो एक पेड़ लगभग ट्वेंटी के जी का दो बॉक्स प्रोड्यूस करने की कैपेसिटी रखता है। और एक बॉक्स की कॉस्ट बहुत अच्छी हमारे यहाँ पे किसान ले रहे हैं, पच्चीस सौ रुपये, दो हज़ार रुपया, तीन हज़ार रुपये का बॉक्स एक अच्छे रेट में ये बिक रहा है। तो आप एक बीघे से भी अच्छी आउटपुट किसान बागबान भाई ले सकते हैं। और ये वक्त है कि वक्त के अनुसार थोड़ा थोड़ा चेंज कीजिए तो अपना जो हमारा उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश का जो जलवायु है, जो हमारा का यहाँ का रहन सहन है, तो वो बहुत सेफ है और बहुत अच्छा क्लाइमेट है। अपने पेरेंट्स के साथ रहने का मौका मिलेगा, प्लस अपनी खेती और अपना यहाँ पे कोई क्राइम क्रिमिनल एरिया नहीं है, बहुत साफ़ सुथरा एरिया है हमारा हिमाचल और उत्तराखंड का। तो अपने घर गांव में रहने का मज़ा ही कुछ और है।
तो सर सीडलिंग का और rootstock का क्या अंतर है पेड़ों का?
सीडलिंग एक कन्वेंशनल मेथड था कि पहले बीज लगाते थे और सेब का पौधा बनता था, उसके ऊपर ग्राफ्टिंग जो हमारी पुरानी वैरायटियाँ थी, रेड वगैरह, डिलीशियस है या टॉप रेड है, रॉयल है, वो वैरायटियाँ जो थी वो करते थे। तो वो पंद्रह साल के बाद फ्रूटिंग पे आता था।
नहीं सर।
तो पंद्रह साल तक उसकी रनिंग कॉस्ट रहती थी, उसकी देखभाल, कटिंग, प्रूनिंग और वो खाद पानी वो सब रहता था। उसके बाद वो थोड़ा सैंपल देना स्टार्ट करता था, बीस पच्चीस साल के बाद पूरी प्रोडक्शन पे आता था। आज ये वक्त बदल गया है, आज rootstock जो लगा रहे हैं वो विद इन टू ईयर पे सैंपल दे देता है और चार पाँच सालों में पूरी प्रोडक्शन पे आ जाता है। इस प्लांट की लाइफ भी तीस से पैंतीस साल, पच्चीस साल, तीस साल, पैंतीस साल तक ये फ्रूट देता रहता है। तब तक और बहुत सारी नई वैरायटियाँ आ जाएंगी, तो आप उस टाइम पेड़ों को चेंज कर सकते हैं।
तो आप सर आपके सेब के कौन कौन से ब्रांड वैरायटी है आपके पास?
हमारे पास जैसे सुपर चीफ है, स्केलर्स पर टू है, रेड ब्लॉक्स है, वाशिंगटन रेड है, एस है, हेपके है, रेड कान है, प्लस पॉलिनेटर में गाला सीरीज है और ग्रेनी स्मिथ है, जिंजर गोल्ड वगैरह। ये बहुत अच्छी अच्छी वैरायटियाँ जो बागबान अपने बगीचों में लगा सकते हैं और अच्छी जिनकी मार्केट में वैल्यू मिलती है, वो सब वैरायटियाँ हमारे पास में होती हैं।
क्योंकि मैं दिमाग में एक ये विचार है कि, कि उत्तराखंड के पलायन को कैसे रोका जाए, क्योंकि वहाँ के लोग वहाँ खुद पेड़ लगाएंगे, वो एक उनकी अदर इनकम हो जाएगी, ताकि उनका शहर में की तरफ भागना ना पड़े।
हाँ, अगर आपकी ऐसी सोच आप लेकर के चले हैं तो आप ये समझ लीजिए कि आप अपनी वैली के लिए, आप अपने उत्तराखंड के लोगों के लिए बहुत पुण्य का कार्य कर रहे हैं। जो लोग जिनके पास अच्छी ज़मीनें हैं, जो ज़मीनों की में अगर अच्छी प्रोडक्शन करेंगे तो लाखों रुपए की इनकम जनरेट कर सकते हैं, जो कि बाहर देहरादून में या नैनीताल में या शहरों में जा कर के कहीं होटलों में मैनेजर का या वेटर का या कुकिंग का या कहीं पे भी दूसरा काम कर रहे हैं।
हल्द्वानी मंडी है।
तो ये सब लोग अपने यही एरिया में बहुत अच्छी ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा क्लाइमेट जो है उत्तराखंड का या हिमाचल का या जे एंड के का, ये सिर्फ एक पॉकेट है छोटी सी। ऐसा एप्पल के ग्रोइंग सिर्फ उस पॉकेट में ही हो सकता है। अगर हम बॉम्बे, गुजरात या पंजाब में बोलें तो वो क्वालिटी एप्पल जो हमारा पहाड़ों में आता है वैसा क्वालिटी एप्पल हमारे लोअर हिल लोअर एरिया में नहीं आता।
जबकि मैं एक गवर्नमेंट सर्वेंट हूँ, अब मेरे को तो गांव से कुछ लेना नहीं था, लेकिन मैं सोचता जब गांव जाता तो मैं मैं भी गांव लगभग बीस साल रहा।
जी
उस समय गांव में फसल होते थे, गेहूं, चावल, अनाज, लेकिन बंदर और सोने से ज़मीन बंजर हो चुकी है। तो मैं सोचा कि यार हर लोग वहाँ से वहाँ में आता है, क्यों नहीं मैं ही स्टार्ट करूँ, तो लोग मेरे से देख देखे देखे करेंगे गाँव के लिए।
हाँ, जंगली जानवरों का तो जब आप खेती करेंगे तो जंगली जानवरों को आप भगा सकते हैं, कांटेदार तार लगा सकते हैं, सोलर फेंसिंग का आजकल गवर्नमेंट पचासी परसेंट सब्सिडी देती है, सोलर फेंसिंग का काम कर सकते हैं। और जब आपको उसमें से आउटपुट आएगी तो आप उसमें चौकीदारी भी कर सकते हैं कि जब आपके फसल बीस लाख रुपए की फसल लगी है तो आप उसको केयर कर सकते हैं। तो जंगली जानवर वगैरह तो खुद भाग जाते हैं जब इंसान वगैरह वहाँ पे रहते हैं या काम करते हैं। जब आप खेतों को छोड़ के भाग जाएंगे तो वहाँ पे तो जंगली जानवरों का ही कब्जा होगा।
हाँ, बंजर हो गया वहाँ तो।
हाँ, तो ये बहुत ज़रूरी है कि दिल्ली जैसे क्लाइमेट में या इतने पोल्यूशन वाले एरिया से तो अच्छा है कि हम अपने ही एरिया में, अपने ही ज़मीनों में रहें और अच्छी इनकम जनरेट करें। इसके लिए मैं उत्तराखंड के किसानों को आमंत्रित करता हूं कि आप जुलाई मंथ में कभी आइए और हमारे हिमाचल के बगीचों को देखिए, हिमाचल के लोगों को देखिए। हमारे यहाँ तो बहुत टफ कंडीशन है, पहाड़ हैं, कहीं पे सड़क नहीं पहुँच रही है, वहाँ पे भी लोग बहुत अच्छी इनकम जनरेट कर रहे हैं, बहुत अच्छी इनकम।
तो मतलब मैं कहने का उद्देश्य है कि हर आदमी अगर उत्तरांचल में सेब के बागान लगेंगे, एक तो उत्तराखंड का नाम आएगा, नंबर दो आपकी कंपनी का नाम आएगा, पेड़ कहाँ से खरीदे, Rajat बायोटेक बिलासपुर से। तो जो लोगों का वहाँ गांव का पलायन है वो धीरे धीरे वहीं सिमट जाएगा, तो वही आपके मार्केट बन जाएगी सेब की।
बिल्कुल, वो अपने अपने एरिया में अच्छी इनकम जनरेट कर सकते हैं। और जो हमारा शहरों में जो रश हो रहा है जिसकी वजह से पोल्यूशन हो रहा है, वो भी शहरों का रश भी कम होगा। और इनकम के खेती बाड़ी से बढ़िया कोई सोर्स नहीं है। अगर खेती बाड़ी हम करेंगे तो भोजन या सेब की इतनी डिमांड है कि हमारे यहाँ पूरा नहीं पड़ता तो फॉरेन से इंपोर्ट करना पड़ता है। तो जब हम यहीं पे उगाएंगे तो रेवेन्यू जनरेट होगा, तो हमारे इंडिया का पैसा इंडिया में ही रहेगा और हम खुद अपना बगीचों में अच्छा काम कर सकते हैं।
तो सर आपके दिमाग में कैसे विचार है कि मैं Rajat बायोटेक कंपनी खोलूँ तो इससे मैं पौधा लोगों को मोटिवेट हो जाए?
हमारे यहाँ ये पहले दस पंद्रह साल पहले वही ट्रेडिशनल खेती होती थी, सीडलिंग पे लोग काम करते थे। तो धीरे धीरे जब रेवोल्यूशन आया, आज फ्रांस में, इटली में या आप यू एस ए में देखेंगे तो सब rootstock की तरफ जा रहे हैं। तो वही विचार हमारे मन में आया कि उस टाइम जब हमने दो हज़ार पाँच छः में स्टार्ट किया तो उस टाइम rootstock बहुत कमी थी, हिमाचल प्रदेश या भारतवर्ष में rootstock नहीं था, बहुत कम था, लोगों का अवेयरनेस नहीं थी। तो हमने ये स्टार्ट किया था तब से। तो अब ये ऐसी पोजीशन है कि हम चार पाँच लाख प्लाट यहाँ बैठे बैठे बेचते हैं और बनाते हैं हम ये क्लोनिंग से, टिश्यू कल्चर से, ये सब हम प्लांटिंग मटेरियल बनाते हैं। एक बड़ी लेबोरेटरी हमारे पास है और बहुत बड़े एरिया में दो सौ तीन सौ बीघे ज़मीन में हम काम करते हैं। तो हम पूरा जे एंड के, पूरा हिमाचल, उत्तरांचल के कुछ पार्ट, अदरवाइज अरुणाचल वगैरह में प्लाट्स बना करके देते हैं और लोग बहुत अच्छी इनकम जनरेट कर रहे हैं और लोगों को अच्छा काम अच्छा काम मिला है और अच्छे इनकम घर बैठे मिले।
तो मुझे बहुत खुशी हुई क्योंकि आपके आपने ये रजत बायोटेक बनाया और उसके अंदर आपके साथ आदमी भी काम कर रहे हैं, उनको भी रोजगार मिल गया। हिमाचल के लोगों को
जी
हिमाचल के लोगों को दिल्ली में नहीं जाना पड़ा रोजगार के लिए। तो आपके कुछ तो प्लान तो यहीं रुक गया।
जी बिल्कुल सर, हमारे पास भी अबाउट पचासी लोग यहाँ पे काम करते हैं।
कितने आदमी यहाँ काम कर रहे लेबोरेटरी में, इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं।
तो ये हमारा Rajat biotech, Nishant biotech, Shagun nursery, तीन एक फर्में हैं। तो ये यहाँ पे रजत बायोटेक में या इन तीन फर्मों में पचासी लोग काम करते हैं। तो मैं उत्तराखंड के बागबानों को ये इस वीडियो के माध्यम से ये बताना चाहता हूँ कि आप वो आएँ, एक बार विजिट करें।
हाँ
जैसे आपने देखा होगा उत्तराखंड नैनीताल के हमारे प्रवीण शर्मा जी या डॉक्टर नारायण जी हैं या मुक्तेश्वर किसान प्रोड्यूसिंग कंपनी है वहाँ पे, तो वो लोग आए हैं यहाँ पे विजिट किए हैं, तो उनको अच्छा लगा, तो आज वो प्लांट ले रहे हैं और धीरे धीरे अगले साल तक वो फ्रूटिंग पे आएंगे, तो हम उनका भी वीडियो बना के आपको दिखाएंगे। इसके साथ ही मैं धन्यवाद करना चाहूँगा।
जी, लेबोरेटरी और जहाँ हमने पेड़ उगाए और कैसे ग्रोथ होता है और कैसे कैसे पेड़ के होता है।
हाँ बिल्कुल, आपको लेबोरेटरी भी दिखाई देगी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, वो वो आप वीडियो आप हमारा यूट्यूब पे चलता है रजत बायोटेक इंडिया पे, उसमें भी वीडियो में देख सकते हैं। बाकी
नमस्कार, आपका सर नाम सुल्तान?
सर मैं ये अभी रजत बायोटेक से विनोद सोनी बोल रहा हूँ।
हाँ
तो वो जो हमने आपको लेबोरेटरी के अंदर दिखाया सिस्टम, जैसे टिश्यू कल्चर से हम प्लांट बनाते हैं या हमारा जो बातचीत हुआ अपने उत्तराखंड के लिए, तो ये हम प्लांट बनाते हैं जो हमारा फाइनल प्रोडक्ट रहता है। जो हमारा ये प्लांट बन जाता है, तो ये प्लांट हम इस साल जैसे ये three hundred rupees, four hundred rupees इसका रेट साइज़ वाइज रहता है।
लो।
तो ये ये प्लांट आपका फाइनल प्रोडक्ट है हमारा, जो आपको with in two year fruiting पे दिखा देता है। दो सालों में ये आपको फ्रूट दिखा देगा। तो ये rootstock का प्लांट है और जैसे इसमें अलग अलग वैरायटी हैं, जैसे मैंने बताया रेड कैन है, सुपर चीफ है, स्केलस्पर टू है, ऐसे ऐसे वैरायटियाँ जो हैं वो आपको फ्रूटिंग पे दे सकती है।
एक सौ छः है।
तो आप किसानों को, बागबानों को बोलेंगे कि इस टाइप का प्लांट लेंगे तो वो विद इन टू ईयर वो फ्रूटिंग पे
ना ना वो है पर ये सेवन नाइन थ्री है।
तो क्या ये हम मैं ग्राम तल्ला भैंसी के मानिला से हूँ, क्या ये पेड़ वहाँ हो जाएंगे सर?
हंड्रेड परसेंट आपका एल्टीट्यूड जैसे आपने बताया कि साढ़े पाँच छः हज़ार सात हज़ार का आपका एल्टीट्यूड है, तो वो ये प्लांट वहीं के लिए ही बने हैं और वहाँ ही आपको ये बहुत अच्छा फ्रूट।
क्लाइमेट और इसमें कि, कि, कितने प्रकार के पेड़ हैं सर, टाइप ऑफ?
इसमें हमारे पास आठ दस प्रकार की वैरायटियाँ रहती हैं, जैसे पॉलिनाइजर है, स्पर है, डिलीशियस है, आठ दस प्रकार की वैरायटियाँ रहती हैं, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट कुछ ग्रीन एप्पल भी होता है, कुछ रेड कलर का रहता है, डिलीशियस ग्रुप है, कुछ स्पर वैरायटियाँ हैं, कुछ पॉलिनाइजर हैं जो पॉलिनेशन का काम भी करते हैं और फ्रूट भी अच्छा रेड कलर का देते
ये नाइन चले नाइन लेके सौ के जो नाइन चले।
तो सर मैं आपके लेबोरेटरी देखकर और आपका काम देखकर बहुत अच्छा अच्छा खुश हूँ, क्योंकि आपने जो काम हिमाचल के लिए कर रहे हो ताकि वहाँ के लोगों को एक रोज़गार जनरेट हो रहा है और लोग वहाँ से बाहर नहीं जा पा रहे, क्योंकि गांव के लोग गांव में ही अगर रोज़गार मिल जाए तो दिल्ली में क्यों जाएगा।
हैं। हाँ
तो इस जो आपका जो ये प्रयास है बहुत ही सराहनीय प्रयास है।
धन्यवाद जी, धन्यवाद सर।
Okay sir.
Thank you.